मैं इनको डिटेल में भी बताऊँगा, लेकिन ये जो सारा डेटा है, ये ऑफिशियल जो वेबसाइट है सरकार की, उसका डेटा है। तो UTTAR PRADESH में अगर हम बात करें तो राष्ट्रीय उद्यान की बात करें सबसे पहले तो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, दुधवा नेशनल पार्क, ये 490 वर्ग किलोमीटर के एरिया में है। 1977 में ये बना था। मैं रिपीट करता हूँ, इसमें आपको याद रखना है इनका स्थापना दिवस या सबसे बड़ा सबसे छोटा, इस तरह से सवाल आते हैं। 1977 में बना था दुधवा राष्ट्रीय उद्यान और ये है लखीमपुर खीरी में। लखीमपुर खीरी, यहाँ पर बाघ, तेंदुआ, भालू, गैंडा, हाथी इत्यादि रखे जाते हैं। अगर मैं बात करूँ टाइगर रिजर्व की, टाइगर रिजर्व मतलब जो प्रोजेक्ट टाइगर के तहत जहाँ पे टाइगर रिजर्व डिक्लेयर किए जाते हैं, दो हैं, एक तो है पीलीभीत टाइगर रिजर्व और एक है Amangarh tiger reserve. Pilibhit tiger reserve बना था 2014 में और अमानगढ़ बना था 2015 में। अगर मैं पूछूँ UTTAR PRADESH का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व कौन सा है, टाइगर मतलब होता है बाघ, जहाँ पे बाघ रखे जाते हैं, तो आंसर है पीलीभीत। पीलीभीत टाइगर रिजर्व UTTAR PRADESH का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है। सबसे पहला प्रश्न तो हुआ ये। अब बात करते हैं वन्य जीव विहार। वन्य जीव विहार मतलब wild life sanctuary, wild life sanctuary. वन्य जीव विहार और राष्ट्रीय उद्यान में क्या फर्क होता है? राष्ट्रीय उद्यान में काफी कम चीजें अलाउड होती हैं। राष्ट्रीय जो उद्यान है वहाँ पे जो सिक्योरिटी का लेवल है काफी ज्यादा होता है compare to wild life sanctuary. Wild life sanctuary में फिर भी जैसे ह्यूमन सेटलमेंट वगैरह को अलाउड कर देते हैं, घर बनाना वगैरह, लेकिन राष्ट्रीय उद्यान में ये सब चीजें अलाउड बिल्कुल भी नहीं होती। यानी सिक्योरिटी जो होती है वो राष्ट्रीय उद्यान में ज्यादा होती है। अब बात करते हैं wild life sanctuary. Wild life sanctuary, इसमें क्वेश्चन ऐसे आता है, सबसे बड़ी कौन सी है, सबसे छोटी कौन सी है और कहाँ पे कौन सी है। ये तीन तरह से सवाल आते हैं। अगर कोई विशेष जानवर कहीं पे रखा जाता है वो भी आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं चंबल वन्य जीव विहार, चंबल wild life sanctuary. ये बनी थी 1979 में और ये है इटावा और आगरा। यहाँ पे घड़ियाल, मगरमच्छ, डॉल्फिन, प्रवासी पक्षी यानी कि जो पक्षी दूसरी जगह से विचरण करके आते हैं, ये सब रखे जाते हैं। तो मगरमच्छ के लिए, घड़ियाल के लिए फेमस है चंबल वन्यजीव विहार। एक बात आपको बता दूँ, जो घड़ियाल होता है ये एक खास किस्म का मगरमच्छ होता है। ये मुख्यतः गंगा नदी में पाया जाता है, मुख्यतः। दूसरा है कटरनिया घाट वन्यजीव विहार, कटरनिया घाट wild life sanctuary. ये 1976 में इसकी स्थापना हुई और ये बहराइच डिस्ट्रिक्ट में है। बहराइच तेंदुए, शेर, चीतल प्रवासी पक्षियों के लिए ये मशहूर है। रानीपुर वन्यजीव विहार है बांदा में। रानीपुर वन्यजीव विहार 1970 में बना था। स्थापना दिवस आपको याद नहीं रखने, लेकिन यह पूछ सकते हैं कि सबसे पहला कौन सा था और सबसे बाद में कौन बना, ये आपको पता होना चाहिए।
यहाँ पे तेंदुआ, काला हिरण, चिंकारा इत्यादि। महावीर स्वामी वन्यजीव विहार, ये है ललितपुर में। महावीर स्वामी वन्यजीव विहार, और आप देख सकते हैं सिर्फ़ पाँच किलोमीटर स्क्वायर यानी पाँच वर्ग किलोमीटर के एरिया में है। चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार, चंदौली, ये 78 वर्ग किलोमीटर के एरिया में है। यहाँ पे भालू, तेंदुआ, चिंकारा आदि जीव रखे जाते हैं। उन्नीस सौ सत्तावन में ये बना था। किशनपुर वन्यजीव विहार उन्नीस सौ बहत्तर में बना था। किशनपुर wild life sanctuary 203 kilometre वर्ग के एरिया में लखीमपुर खेरी में है, जहाँ पे दुधवा नेशनल पार्क भी है, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उसी जगह पे है। कैमूर वन्यजीव विहार बहुत इंपॉर्टेंट है, मिर्जापुर में काफी बड़ा है, 501 वर्ग किलोमीटर, उन्नीस सौ बयासी में बना था। हस्तिनापुर वन्यजीव विहार, अगर सवाल आए UTTAR PRADESH का सबसे बड़ा, सबसे बड़ा wild life sanctuary वन्यजीव विहार कौन सा है, तो आंसर है हस्तिनापुर। बहुत ही बड़ा है। मुजफ्फरनगर, मेरठ, मुरादाबाद, गाजियाबाद, बिजनौर, जेपी नगर, इतने सारे डिस्ट्रिक्ट में मिलकर फैला हुआ है। यह मशहूर है बारासिंगा के लिए। आपको बता दूँ, UTTAR PRADESH का जो राजकीय पशु है वो भी बारासिंगा है। अंग्रेजी में इसे बोलते हैं swamp deer, swamp S W A M P D W R. और यहाँ पे यह भी बता दूँ कि मध्य प्रदेश का भी यही है राजकीय पशु बारासिंगा। तो मध्य प्रदेश हो चाहे UTTAR PRADESH हो, दोनों का है बारासिंगा। दूसरा सोहागी बरवा वन्यजीव विहार, यह भी काफी बड़ा है, महाराजगंज में है ये, और यहाँ पे चीतल और शेर रखे जाते हैं। 1987 में यह बना था। दो और हैं इंपॉर्टेंट वन्यजीव विहार, फिर हम बात करेंगे पक्षी विहार की। तो एक है सोहेलवा वन्यजीव विहार जो गोंडा, बलरामपुर और श्रावस्ती में जिले में है, और एक है कछुआ वन्यजीव विहार जहाँ पे कछुए रखे जाते हैं, ये वाराणसी में है। अब अगर क्वेश्चन आए सबसे बड़ा, सबसे बड़ा कौन सा है, तो आंसर है Hastinapur. Hastinapur wild life sanctuary है सबसे बड़ा, और सबसे छोटा कौन सा है? महावीर स्वामी वन्यजीव विहार। सबसे छोटा कौन सा है? महावीर स्वामी। अगर पूछें कि सबसे पहले कौन सा बना था वन्यजीव विहार, तो इसका आंसर है चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार उन्नीस सौ सत्तावन में, चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार। और अगर पूछें कि सबसे बाद में कौन सा बना था, तो आंसर है कछुआ वन्यजीव विहार 1989 में, उन्नीस सौ नवासी में। ये समझ में आया आपको? अब बात करते हैं पक्षी विहार की, जहाँ पे पक्षी रखे जाते हैं, जहाँ पे पक्षी उड़ के आते हैं, इनको पक्षी विहार का दर्जा दिया हुआ है। तो इनमें सबसे बड़ा कौन सा है, यह क्वेश्चन आ चुका है ऑलरेडी। सबसे बड़ा है लाख बहोसी पक्षी विहार, 80 वर्ग किलोमीटर के एरिया में, और यह कन्नौज में है, सबसे बड़ा है ये। तो नवाबगंज पक्षी विहार है उन्नाव में, नवाबगंज पक्षी विहार उन्नाव में, समसपुर पक्षी विहार ये है रायबरेली में, लाख बहोसी पक्षी विहार सबसे बड़ा कन्नौज में, सांडी पक्षी विहार है हरदोई में, बखीरा पक्षी विहार ये निजी सचिव का जो पेपर हुआ था 2013 उसमें पूछा था बखीरा पक्षी विहार कहाँ है, तो यह है संत कबीर नगर में।
ओखला पक्षी विहार गौतम बुद्ध नगर, समान पक्षी विहार मैनपुरी, पार्वती अरंगा पक्षी विहार गोंडा, विजय सागर पक्षी विहार महोबा, पटना पक्षी विहार एटा। तो कई बार कंफ्यूज करने के लिए दे देते हैं कि पटना पक्षी विहार कहाँ है, तो बच्चे सोचते हैं पटना में, नहीं, पटना इसका नाम है पटना पक्षी विहार और ये एटा में है। सूर सरोवर पक्षी विहार है आगरा एवं इटावा में। जयप्रकाश नारायण पक्षी विहार, जिसको सुरहा ताल भी बोलते हैं, यह है बलिया में। यह बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। जयप्रकाश नारायण जो आपात में इंदिरा गांधी के खिलाफ जो लड़े थे, जयप्रकाश नारायण पक्षी विहार जिन्हें लोकनायक भी बोलते थे, सुरहा ताल भी बोलते हैं इसे, यह है बलिया में। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार है प्रतापगढ़ में और शेखा झील अलीगढ़ में पक्षी विहार है अलीगढ़ में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट है। अब मैं आपको यह बताता हूं क्वेश्चन क्या क्या आ चुके हैं इसमें। एक बार यह आया था कि सुरहा ताल पक्षी विहार कहां है, यह स्वास्थ्य शिक्षा परीक्षा 2005 में आया था। तो सुरहा ताल किसको बोलते हैं? जयप्रकाश नारायण पक्षी विहार को। याद रखिए ये जो सुरहा ताल है इसको आपको किसी दूसरे से कंफ्यूज नहीं करना है। जैसे फॉर एग्जांपल एक सूर सरोवर भी है, तो सुरहा ताल अलग है, सूर सरोवर अलग है। सूर सरोवर है आगरा और इटावा में और सुरहा ताल जो है यह है बलिया में, तो इसका आंसर था बलिया। इसके अलावा एक बार यह पूछा था क्वेश्चन कि नवाबगंज पक्षी विहार कहां है, यूपीपीसीएस 2005 में आया था नवाबगंज, तो कहां पे है ये? उन्नाव में। ये पूछा था एक बार यूपीपीसीएस 2003 में कि UTTAR PRADESH का सबसे विस्तृत सबसे बड़ा पक्षी विहार कौन सा है, तो उसका आंसर है लाख बहोसी पक्षी विहार, जो 80 किलोमीटर स्क्वायर एरिया में फैला हुआ है। इसके अलावा क्वेश्चन में एक ये पूछा था कि कौन सा ऐसा पेड़ है जो UTTAR PRADESH के जंगलों को नुकसान पहुंचा रहा है, तो उसका नाम है यूकेलिप्टस। यूकेलिप्टस का जो पेड़ है ये UTTAR PRADESH की जो दूसरे पेड़ है उनको नुकसान पहुंचाता है, यूकेलिप्टस का पेड़। इसके अलावा क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो मैं चेक करता हूं, हां यह पूछा था कि UTTAR PRADESH में सबसे पहला वन्य जीव विहार कौन सा था, सबसे पहला कौन सा था, तो उसका आंसर है चंद्रप्रभा वन्य जीव विहार चंदौली में। यहां पे आप देख सकते हैं सबसे पहला कौन सा था उन्नीस सौ सत्तावन में, चंद्रप्रभा वन्य जीव विहार चंदौली में, और यह क्वेश्चन आया था 2013 में। एक क्वेश्चन और पूछा था कि जो, आ, जो ये दुधवा है इसको बाघ परियोजना में कब शामिल किया गया था, राष्ट्रीय उद्यान दुधवा जो लखीमपुर खीरी में है, तो उसका आंसर है उन्नीस सौ सतासी में, 1987 में। तो अब इनको हम डिटेल में भी देखेंगे जहां जहां आवश्यकता हुई, और करंट अफेयर भी आपको बताऊंगा इसमें। ये सारे आपको अच्छे से याद करने हैं कहां पे है। तो दुधवा जो टाइगर रिजर्व है इसको राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दे दिया गया था और उसके बाद इसे टाइगर रिजर्व भी बना दिया गया था, याद रखिए। तो UTTAR PRADESH में अगर मैं पूछूं कितने टाइगर रिजर्व है तो आंसर है तीन। तीन कौन से हैं? सबसे पहली स्लाइड देखिए, दुधवा है, पीलीभीत है और अमानगढ़ है। तीनों जगह टाइगर रखे जाते हैं प्रोजेक्ट टाइगर के तहत। और दुधवा टाइगर रिजर्व में ये सारे आते हैं, Kishanpur wild life sanctuary, Lakhimpur Kheri, डिस्ट्रिक्ट में, Katarnia Ghat wild life sanctuary Bahraich district में, ये भी इसी का हिस्सा है। और दुधवा टाइगर रिजर्व में दुधवा नेशनल पार्क भी आता है। यानी कि दुधवा टाइगर रिजर्व किन किन चीजों से मिलकर बना है? एक तो Dudhwa national park plus Kishanpur wild life sanctuary, Kishanpur वन्य विहार प्लस कटरनिया घाट वन्य विहार, कटरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, इन तीनों से मिलकर बना है दुधवा टाइगर रिजर्व। और ये डिस्ट्रिक्ट कौन कौन से हैं? किशनपुर जो है ये बिल्कुल नेपाल बॉर्डर पे है, लखीमपुर खेरी में। कटरनिया घाट जो है ये बहराइच डिस्ट्रिक्ट में है। और आपको बता दूं कि नेपाल जो है ये हमारे साथ आपसी सहयोग कर रहा है भारत के साथ। ये किशनपुर में जो जानवरों का अवैध व्यापार है उसको रोकने के लिए नेपाल हमारी मदद कर रहा है। तो ये तीन टाइगर रिजर्व हैं, Dudhwa tiger reserve, Pilibhit tiger reserve और अमानगढ़ टाइगर रिजर्व। और इनमें सबसे बड़ा कौन सा है? सबसे बड़ा है पीलीभीत टाइगर रिजर्व। कटरनिया घाट जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो दुधवा में जोड़ी गई थी 2000 में। और यहां पे देखिए जो प्रोजेक्ट टाइगर, प्रोजेक्ट टाइगर में दुधवा को कब जोड़ा गया था? उन्नीस सौ सतासी में। अब समझ में आ गया, ये लोकेशन है, ये नेपाल है, ये नेपाल है, ये UTTAR PRADESH है, ये उत्तराखंड है। और आप देख सकते हो बिल्कुल नेपाल बॉर्डर पे है ये Dudhwa national park. Project tiger में इसको जोड़ा गया था उन्नीस सौ सतासी में, इसको अच्छे से रट लो। इसी के अलावा जो पीलीभीत टाइगर रिजर्व की अगर मैं बात करूं, पीलीभीत में जो है, पीलीभीत से कौन सी नदी निकलती है? गोमती नदी। गोमती नदी को बोलते हैं ऋषि वशिष्ठ की बेटी, ऋषि वशिष्ठ की बेटी बोलते हैं गोमती नदी। और ये फिर लखनऊ आती है, तो लखनऊ भी गोमती के किनारे है, पर ये निकलती पीलीभीत से है। ये पैंतालीसवां हमारे देश का टाइगर रिजर्व था, पीलीभीत टाइगर रिजर्व, और UTTAR PRADESH का था तीसरा। अगर सवाल आए UTTAR PRADESH का सबसे पहला टाइगर रिजर्व कौन सा था, तो उन्नीस सौ सतासी में दुधवा, ये सबसे पहला था प्रोजेक्ट टाइगर के तहत। दूसरा कौन सा था, तो आंसर है अमानगढ़, ये था दो हज़ार बारह में। और तीसरा कौन सा है, तो आंसर है पीलीभीत। पीलीभीत कब बना टाइगर रिजर्व? दो हज़ार चौदह में। सबसे पहला दुधवा उन्नीस सौ सतासी, दूसरा अमानगढ़ और तीसरा पीलीभीत। यानी जो सबसे बड़ा है वो सबसे बाद में बना, ऐसे याद रखो। अमानगढ़ की बात करूं तो अमानगढ़ में है ये। अमानगढ़ कहां पे है? बिजनौर डिस्ट्रिक्ट, बिजनौर डिस्ट्रिक्ट, ये देख लो बिल्कुल यहां पे। और अमानगढ़ जो है इसके बारे में एक सबसे विशेष बात बताता हूं आपको, ये जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क का हिस्सा था, लेकिन UTTAR PRADESH में से उत्तराखंड अलग निकल गया, तो ये जो जिम कॉर्बेट का वो हिस्सा जो UTTAR PRADESH में रह गया उसको हमने नाम दिया अमानगढ़। ये समझ में आया आपको? पहले ये एक ही था, जिम कॉर्बेट से जुड़ा हुआ था, लेकिन फिर UTTAR PRADESH से उत्तराखंड अलग हो गया और जिम कॉर्बेट का वो हिस्सा जो UTTAR PRADESH में रह गया हमने उसको बोल दिया अमानगढ़ टाइगर रिजर्व। और याद रखिए जिम कॉर्बेट सबसे पहला नेशनल पार्क था भारत में। जब ये बना था उत्तराखंड में, तत्कालीन, अ, UTTAR PRADESH में, क्योंकि तब तो उत्तराखंड UTTAR PRADESH का हिस्सा था, तो इसको हेली नेशनल पार्क बोलते थे, हेली।
उसके अलावा 2012 में हमने इसको टाइगर रिजर्व का दर्जा दे दिया। कुछ करंट अफेयर देखते हैं। अभी UTTAR PRADESH की सरकार ने यह कहा है कि जो दुधवा wild life रिजर्व है वहाँ पे एक टाइगर कंजर्वेशन फाउंडेशन बनेगा। यह UTTAR PRADESH की सरकार ने एकदम लेटेस्ट अनाउंसमेंट करा है कि बाघों को बचाने के लिए एक टाइगर कंजर्वेशन फाउंडेशन बनाया जाएगा। कहाँ पर? आ, ये दुधवा में। इसको हिंदी में बोलते हैं दुधवा बाघ संरक्षण फाउंडेशन का गठन करने का फैसला लिया है। इसके अलावा यह भी तय किया गया है कि भविष्य में भी टाइगर रिजर्व पूरे पीलीभीत जिले और बिजनौर के निशानगाड़ा में भी फाउंडेशन गठित किए जाएँगे। मैं रिपीट करता हूँ, निकट भविष्य में भी पूरे पीलीभीत जिले और बिजनौर के निशानगाड़ा में भी फाउंडेशन गठित होगा, लेकिन अभी जो बना है वो बना है दुधवा में, दुधवा बाघ संरक्षण फाउंडेशन। और जो पीलीभीत डिस्ट्रिक्ट में चूका नाम की जगह है वहाँ पे भी बनेगा ये चूका पीलीभीत में जो टाइगर रिजर्व है वहाँ पे भी बनेगा, और निशानगाड़ा बिजनौर वहाँ पे भी बनेगा। इसके अलावा जो UTTAR PRADESH की सरकार है उन्होंने स्नाइफर नाम के कुत्ते उनका इस्तेमाल करना शुरू करा है। जानवरों का जो अवैध व्यापार होता है, जानवरों को लोग मार देते हैं उनकी चमड़ी के लिए, उनके मांस के लिए कई बार, तो उसके लिए अब कुत्तों का इस्तेमाल होगा उनका अवैध व्यापार रोकने के लिए, उनको जो मारा जाता है उसको रोकने के लिए। ये जो कुत्ते हैं ये यूज होंगे कतरनिया घाट वन्य विहार और दुधवा टाइगर रिजर्व में, ऐसा सरकार ने अनाउंस करा है। इसके अलावा अभी-अभी 9 फरवरी से 11 फरवरी 2018 को 3 दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय पक्षी त्योहार मनाया गया दुधवा राष्ट्रीय उद्यान में। यह भी याद रखिए, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान में 9 से 11 फरवरी को मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय पक्षी त्योहार। UTTAR PRADESH की सरकार ने पर्यटन को बढ़ाने के लिए एक नई नीति बनाई है जिसका नाम है UTTAR PRADESH पर्यटन नीति 2018। इसका टारगेट है कि UTTAR PRADESH की सरकार 5 लाख जॉब क्रिएट करेगी हर साल, एक साल में 5 लाख जॉब क्रिएट करेगी और 5000 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट करेगी अगले 5 साल में। 5000 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट 5 साल में और हर साल 5 लाख जॉब क्रिएट किए जाएँगे। इसके अलावा UTTAR PRADESH की सरकार ने जो पर्यटन नीति है इसमें यह भी कहा है कि जो अंतर्देशीय यानी जो हमारे देसी पर्यटक हैं, जो डोमेस्टिक टूरिस्ट हैं, उनमें 15% की वृद्धि हर साल होनी चाहिए और जो विदेशी टूरिस्ट हैं उनमें 10% की वृद्धि हर साल होनी चाहिए। ये समझ में आया आपको?
इसके अलावा यह पॉलिसी यह भी टारगेट करेगी कि एक लाख अतिरिक्त पर्यटक नेशनल पार्क और wild life सेंचुरी में जाएँगे। एक लाख पर्यटक नेशनल पार्क और wild life सेंचुरी यानी राष्ट्रीय उद्यान और वन्य विहारों में जाएँगे। UTTAR PRADESH की सरकार ने तितलियों के लिए, तितलियाँ जो होती हैं ये एक तरह का इंसेक्ट होती हैं, कीड़े होते हैं तितली, तितली उड़ती है पौधों के ऊपर, तो तितलियों के संरक्षण के लिए, उनको बचाने के लिए, उनको कंजर्व करने के लिए UTTAR PRADESH का पहला बटरफ्लाई पार्क बनाया अभी अभी कानपुर में। याद रखो, एक करोड़ रुपए की लागत से बनाए। यहाँ पे अलग-अलग तरह की तितलियाँ रखी जाएँगी और जो फूल हैं वो भी उगाए जाएँगे, क्योंकि बिना फूल के तितलियाँ वहाँ उनका विकास नहीं किया जा सकता। और मध्य प्रदेश का पहला तितली पार्क बना है रायसेन में, रायसेन डिस्ट्रिक्ट में, और UTTAR PRADESH का पहला तितली पार्क अभी अभी बना है कानपुर में। इसके अलावा national mission for clean Ganga, जो हमारा जल संसाधन मंत्रालय है, जिसका काम यह भी है कि वो गंगा की सफाई करे, इस मिशन को बोलते हैं national mission for clean Ganga. उन्होंने डिसाइड करा है इलाहाबाद में एक टर्टल सेंचुरी बनेगी, यानी एक कछुओं के लिए एक वन्य विहार बनेगा इलाहाबाद में, जिससे हम कछुओं को बचा सकें, क्योंकि कछुए जो है भारत से खत्म होते जा रहे हैं, टर्टल भारत से खत्म होते जा रहे हैं। इसमें खर्चा आएगा लगभग 1.34 करोड़, 1.34 करोड़। और यहाँ पे सिर्फ कछुए ही नहीं बल्कि अलग-अलग तरह के जो पानी वाले जो जीव हैं वो रखे जाएँगे। लगभग 2000 एक्वेटिक स्पीशी यानी पानी वाले जीव रखे जाएँगे, जैसे घड़ियाल, मगरमच्छ, डॉल्फिन, मछली, टर्टल इत्यादि। जो दुधवा और पीलीभीत एरिया है, ये दुधवा राष्ट्रीय उद्यान और पीलीभीत वाला जो एरिया है, यहाँ पे बहुत ज्यादा लोग मारे जा रहे हैं बाघों के द्वारा। इसको बोलते हैं man animal conflict. Man animal conflict बोला जाता है इसे, मतलब ह्यूमन बीइंग और जानवर में आपस में लड़ाई। 156 लोग मर गए 2000 से 2013 के बीच में। ये अभी अभी अनाउंसमेंट करी है UTTAR PRADESH के वन विभाग ने। 156 लोग मारे जा चुके हैं अब, अ, 156 लोग दुधवा पीलीभीत एरिया में। और दुधवा पीलीभीत जो एरिया है ये टोटल मिला के मैं बात करूँ तो 5000 स्क्वायर किलोमीटर में फैला है। इसमें दुधवा नेशनल पार्क आता है, कतर्निया घाट वन्य विहार आता है, किशनपुर वन्य विहार आता है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व आता है। ये भारत में सबसे ज्यादा जो आदमियों के बीच में और जो बिग कैट यानी बाघ वगैरह के बीच में जो कंफ्लिक्ट होता है, जो लड़ाई होती है, वो यहीं पे होती है। और पीलीभीत भारत में सबसे ज्यादा यहाँ पे ह्यूमन फैटिलिटी है टाइगर की वजह से, यानी सबसे ज्यादा जो लोग मारे जाते हैं टाइगर जिनको खा जाता है या मार देता है, वो पीलीभीत में है पूरे भारत में। करंट अफेयर में कुछ और बताऊँ तो कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ये भारत आए थे तो मथुरा wild life सेंचुरी में गए थे। Mathura wild life SOS elephant conservation and care centre यहाँ पे गए थे मथुरा में। एक UTTAR PRADESH की सरकार ने यह भी अनाउंस करा है कि black buck, black buck Haryana, Punjab और आंध्र प्रदेश तीन राज्यों का राजकीय पशु है। ब्लैक बक ये बोलते हैं हिरण जैसा होता है ब्लैक बक। तो ब्लैक बक जो होता है इसको बचाने के लिए एक ब्लैक बक कंजर्वेशन रिजर्व की स्थापना की जाएगी UTTAR PRADESH में। यह अनाउंसमेंट हुई है 2017 में और यह बनेगा इलाहाबाद में। 126 हेक्टेयर जमीन पे बनेगा, यमुना नदी के पास, यमुना ट्रांस यमुना एरिया जिसे बोलते हैं।
और ब्लैक बक जो होता है इसका साइंटिफिक नेम होता है एंटीलोप सर्विकपरा, इसे हम एंटीलोप सर्विकपरा भी बोलते हैं। इसके अलावा करंट अफेयर में UTTAR PRADESH की सरकार ने यह भी अनाउंस करा है कि अभी-अभी जो हस्तिनापुर wild life sanctuary है, जो UTTAR PRADESH का सबसे बड़ा, सबसे विस्तृत वन्य विहार है, यहाँ पे एक विशेष किस्म का सांप मिला है जिसे बोलते हैं बर्मीज पाइथन। बर्मीज पाइथन, और इसका जो आईयूसीएन यानी international union for conservation of nature के हिसाब से जो स्टेटस है वो है वल्नरेबल, यानी संवेदनशील है ये। तो इस पे हमें नजर रखनी होगी। ये रेड लिस्ट में इसको वल्नरेबल कैटेगरी में रखा हुआ है। और ये है बर्मीज पाइथन, ये मिला है हस्तिनापुर wild life sanctuary में। हस्तिनापुर wild life sanctuary के बारे में अगर मैं बात करूँ तो ये गंगा नदी के पश्चिमी किनारे पे है। यहाँ पे बारहसिंगा रखा जाता है, बहुत फेमस है। और बारहसिंगा जो है UTTAR PRADESH और मध्य प्रदेश दोनों का राजकीय पशु है। इसको स्वाम्प डियर भी बोलते हैं, साइंटिफिकली बोलते हैं रुसर्वस डुबा उसैली। ये जो, अ, बारहसिंगा है इनको वल्नरेबल घोषित किया है आईयूसीएन ने, वल्नरेबल। ये 1986 में बनी थी। ये आप डायग्राम में देख सकते हो कितने सारे डिस्ट्रिक्ट में आती है ये, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, मेरठ। ये मुजफ्फरनगर, बिजनौर, ये सब जो मेरठ वगैरह है, ये सब हापुड़ वगैरह, ये पश्चिम UTTAR PRADESH है। तो इसमें मुजफ्फरनगर, ये देखो, ये पूरी जो लाल रंग में दिख रही है, ये अंदर ये है हस्तिनापुर wild life sanctuary. यहाँ पे तेंदुआ भी रखा जाता है, लेपर्ड, नील गायें, जंगली, अ, जो बोर है, घड़ियाल, ये सब रखे जाते हैं यहाँ पे। इसके अलावा यहाँ पे आपको एक इंपॉर्टेंट UTTAR PRADESH का जो राजकीय पक्षी है जिसे बोलते हैं सारस या क्रेन बोलते हैं, जिसे सारस बोलते हैं, ये भी रखा जाता है हस्तिनापुर में। बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी। ऐसा कहा जाता है कि हस्तिनापुर जो है ये महाभारत में इंपॉर्टेंट था और यहाँ पे जम्बू द्वीप नाम के कुछ पुराने जैन धर्म के अवशेष भी पाए जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पे शुकदेव का मंदिर है। अगर पूछें शुकदेव का मंदिर, जिसे शुक ताल भी बोलते हैं, यहाँ पे तालाब भी है मंदिर के पास। ये भगवान हनुमान का मंदिर है और यहाँ पे 72 फीट ऊँची भगवान हनुमान की प्रतिमा भी है। तो ये कहाँ पे है? ये भी हस्तिनापुर wild life sanctuary के अंदर ही है। चंद्रप्रभा wild life sanctuary की बात करते हैं, सबसे बनी थी ये, और यहाँ पे बहुत पहले की बात है, भारत में एक ही उद्यान है जहाँ पे शेर रखे जाते हैं और वो है गुजरात में गिर। तो गिर से कुछ लायन यहाँ पे रखे गए थे चंद्रप्रभा में 1957 में, ये भी याद रखिए। इसके अलावा यहाँ पे अलग-अलग तरह की असीम जानवरों की संपदा मिलेगी आपको। ये चंदौली डिस्ट्रिक्ट में है और UTTAR PRADESH में ये सबसे पहली वन्य विहार था, Chandraprabha wild life sanctuary. Kaimur wild life sanctuary की बात करते हैं। कैमूर वन्य विहार ये 1982 में बना था, बहुत बड़ा है ये भी। सोनभद्र, मिर्जापुर, विंध्याचल के पहाड़ों में है, विंध्याचल रेंज में है ये, और ये ब्लैक बक के लिए फेमस है। याद रखो, ब्लैक बक जो हरियाणा, पंजाब और आंध्र प्रदेश का राजकीय पशु है। यहाँ पे सोन नदी भी बहती है कैमूर wild life sanctuary में। कतर्निया घाट की बात करते हैं। कतर्निया घाट बिल्कुल इंडो नेपाल बॉर्डर पे है और यहाँ पे साल और टीक के पेड़ पाए जाते हैं। साल और टीक के पेड़ पाए जाते हैं।
यहाँ पे तराई के जंगल हैं। इसको 1975 में वन्य विहार घोषित किया गया था। आज की तारीख में ये दूधवा का हिस्सा है। जो दूधवा टाइगर रिजर्व है, उसके अंदर किशनपुर, कटरनिया घाट और दूधवा राष्ट्रीय उद्यान आते हैं। किशनपुर की बात करें तो ये यहाँ पे चीतल मिलेगा आपको, चीतल और हिरन दो रखे जाते हैं, स्पॉटेड डियर। स्पॉटेड डियर को हम चीतल बोलते हैं एक्चुअली। स्पॉटेड डियर को हम बोलते हैं चीतल, यानी धब्बे होते हैं उसके, ऐसा हिरण उसके जो उसकी जो चमड़ी है उस पर धब्बे होते हैं। बारहसिंगा भी मिलेगा यहाँ पे, ऐसी बात नहीं है। और यहाँ पे मुंतजे नाम का एक बार्किंग डियर भी मिलेगा। मतलब चार अलग अलग तरह के डियर मिलेंगे आपको यहाँ, जो UTTAR PRADESH में पाए जाते हैं। तो हिरण के लिए फेमस है ये किशनपुर वन्य विहार। तो भारत में पांच तरह के हिरण कौन से मिलते हैं? सांबार। सांबार उड़ीसा का राजकीय पशु है सांबर, और ये सबसे बड़ा भारतीय हिरण होता है। ये 150 सेंटीमीटर तक इसकी लंबाई होती है इसके कंधों तक। और उसके बाद अगर मैं सर वगैरह भी जोड़ दूं और सींग जोड़ दूं तो पिचानवे सेंटीमीटर और। तो भारत का सबसे बड़ा हिरण कौन सा है? सांबार। और सांबार उड़ीसा का राजकीय पशु है। तो सांबार, स्पॉटेड डियर जिसे चीतल बोलते हैं, स्वैम्प डियर या बारासिंगा, और हॉग डियर और बार्किंग डियर जिसे मुंतजे बोलते हैं, ये पांचों तरह के हिरण पाए जाते हैं किशनपुर वन्य विहार में। महावीर स्वामी वन्य विहार, ये ललितपुर के 33 किलोमीटर दूर है, बेतवा नदी के किनारे देवगढ़ के पास। और महावीर स्वामी wild life sanctuary काफी छोटा है ये। यहाँ पे टीक के पेड़ मिलते हैं, टीक। इसकी सबसे विशेष बात यह है कि यहाँ पे इसी के बीच में 41 जैन मंदिर हैं, 41 जैन मंदिर हैं यहाँ पे। और ये ऐसा माना जाता है कि गुप्ता वंश जो है, गुप्ता वंश के पीरियड में आ, ये जैन मंदिर उनका प्रतीक थे, और बाद में इनको प्रतिहार और चंडेल वंश ने कब्जा कर लिया था। तो ये जैन धर्म का जो जैन मंदिर है उनकी आकृतियां यहाँ पे मिलती हैं। तो जैन मंदिर कहाँ पे है? महावीर स्वामी पक्षी wild life sanctuary वन्य विहार में, महावीर स्वामी वन्य विहार में। रानीपुर वन्य विहार की बात करते हैं। ये इलाहाबाद माणिकपुर मुंबई रेलवे रूट पे है और विंध्याचल के रेंज में है ये रानीपुर वन्य विहार। ये चित्रकूट के बिल्कुल पास है और ऐसा माना जाता है कि यहाँ पे चित्रकूट जो है, यहाँ पे भगवान राम का संबंध इससे है रामायण में। सुहेल देव वन्य विहार की बात करूं तो ये बलरामपुर और श्रावस्ती में है, भारत नेपाल बॉर्डर के पास है ये भी सुहेल देव वन्य विहार। और बुद्ध धर्म के लोग बहुत आते हैं क्योंकि जो श्रावस्ती नाम की जगह है ये बुद्ध धर्म में एक काफी महत्व रखती है। एक और खास बात है इसकी, UTTAR PRADESH में पाई जाने वाली सबसे ज्यादा जो जाति है, सबसे व्यापक, सबसे विस्तृत, जिसको बोलते हैं थारू जाति, जो राजस्थान में थार के मरुस्थल से आई थी थारू, ये UTTAR PRADESH में पाई जाने वाली सबसे ज्यादा नंबर की जाति है, जनजाति। और थारू रहती है सुहेल देव wild life sanctuary में, यहां पे मिलती है ये सुहेल देव वन्य विहार में। इसके अलावा UTTAR PRADESH में चिड़ियाघर भी है तीन। एक तो है लखनऊ का चिड़ियाघर, कानपुर का चिड़ियाघर और गोरखपुर का चिड़ियाघर। लखनऊ, कानपुर और गोरखपुर का चिड़ियाघर। सो ये था मेरा पहला लेक्चर।